वीडियो में हम बात करेंगे अरेबियन सी और बंगाल की खाड़ी में दोनों में लो फ्रेसर सिस्टम डिवलप हो चुके हैं और बंगाल की खाड़ी में जो सिस्टम बनावा है उसकी भी एक स्ट्रॉंग वेदर सिस्टम बनने की संभावना है और साथ ही ये दोनों सिस्टम एक strong weather सिस्टम का रोख ले सकते हैं जनी कि depression की संभावना भी आप देख सकते हैं Arabian Sea में जो सिस्टम बनावा है उसके आसपास 45 km पर ते घंटे की स्पीड से हवाई चल रही है जबकि जो सिस्टम बंगाल की खाड़ी में बनावा है उसके आसपास अभी 30 km पर ते घंटे की साथ से हवाई देखी जा रही है तो जो सिस्टम Arabian Sea में बनावा है ये सिस्टम अगले कुछ घंटों के तोरान low pressure से well mark बनेगा और उसके बाद depression बन जाएगा है हलांकि ये well mark low pressure की केटकरी में ये सिस्टम अभी भी है क्योंकि 45 km के आसपास इसके हवाई चल रही है जब ये हवाई पिच्पन से 7 km तक जाएगी तो उस समय ये depression की स्रेणी में ये सिस्टम आ जाएगा और बहुत चल्दी ये सिस्टम अभी depression बनने वाला है बंगाल के खाड़े में जो system है उसको अभी depression तक की स्रेणी में जाने के लिए दो दिन का time में और लग सकता है अभी ये सिस्टम low pressure आज ही बना है जबकि Arabian Sea में ये सिस्टम आज रात को ही बन गया था और उसके बाद इसमें wind speed में काफी इजाफा देखा गया है और इन दोनों सिस्टमों के चलते तक्षन भारत के साथ मज्दे भारत के कुछ भागों में और पुरोतर भारत में कई स्टानों पे अच्छी बारिस होने की संभावना है अगले कुछ दिनों के दौरान यानि कि अगले एक सब्दा तक इन दोनों सिस्टमों के परबाव से कई राज्यों में भी शन वर्सा देखी जा सकती है रेबिन सी में जो सिस्टम बना हुआ है उसके परबाव से अगले दो तिन दीनों के दौरान माहरास्टर, करनाटका और साथी कौंकॉंगोः के साहथ केरला के भागों में यहां पर कैस्तानों पर अतिभारी बारिस हो सकती है जिसमें विशेश करके यानि कि कौंकुन गोगा का जो रीजन है यहां पर करनाट कोस्टल करनाटका के भागों में और साथी माहरास्टर के मुंबोई नासिक पूने आसपांस के भागों में कैस्तानों पर आज से ही यहाँ पर बारिस की गेट वीडियो में इजाफा देखने को मिलेगा और यह सिस्टम जो Arabian Sea में बना हुआ है यह सिस्टम हाला कि अभी कुछ अगले गंटों में डिप्रेशन बनने के बाद यह सिस्टम जैसे ही महराष्ट्रा और करनाटका का कोस्ट है उसकी तरफ यह सिस्टम आगे बढ़ेगा वहाँ पर यह फिर कमजोर होगा लोग प्रेसर बनेगा यानि कि 2 अक्टूबर तक यह सिस्टम लोग प्रेसर से साइक्लोनिक सरकुलेसन के रूप में यह सिस्टम आ जाएगा यानि कि चकरवाती हवाओं के चेतर के रूप में यह तेलंगाना और आसपास के भागों पे पहुंचेगा तो बहुत जादा सफर नहीं होगा इस सिस्टम का अलांकि इस सिस्टम के परभाव से 3-4 दिनों तक के तक्षन भारत में वेदर एक्टिविटी में काफी जादा परिवेतन देखने को मिलेगा लेकिन जो सिस्टम बंगाल की खाड़ी में बना हुआ है इसके भी अलांकि यह सिस्टम भारत के कोट से काफी दूर है और इसका परभाव एक अक्टूबर के बाद में दिखना सुरू होगा जिसके परभाव से एस्ट पंगौल और ओडिसा के साथ जाहरकंड पिहार और उत्तर परदेश के पूरवी भागों के साथ पूरवी मत्य परदेश च्छतिस गड़ इन भागों में कैस्तानों के भार इस होने की संभावना है और अगले कुछ घंटों के दोरान यहां पे और जादा एक्टिविटी में बढ़ावा देखने को मिलेगा इस सिस्टम दोनों सिस्टमों के परभाव से देश के तक्षणी और उत्तर पूरवी भागों में ट्रेंफोल एक्टिविटी काफी अच् बढ़ोतरी यहां पे नहीं देखने को मिलेगी लगबग वेदर ट्राइग रहेगा यहां पर अगले 10-15 दिनों तक के हालांकि दिली तक की जरूर जो भंगाल की खाड़ी में सिस्टम बनावा है उसके परभाव से बादल देखे जा सकते हैं आठ साथ आठ अक्टूबर के आसपास में लेकिन अभी यहां पे कोई ज़्यादा वीसेस अक्टिविटी होने के चांसे नहीं है राजस्तान गुजरात में जरूर जो अरेबिंची में जो सिस्टम बनावाए उसके परभाव से हलकी वरसा के सो रस्टर रीजिन में के इस तानों पे देखी जा सकते हैं और वीसेस करके गुजरात पर इस सिस्टम का बहुत ज़्यादा फरभाव नहीं होगा कोस्टल अलाकों में जरूर अलकी से मद्यम दर्जे की बारिस यहां पे देखी जा सकते हैं इसके अलबा पच्चमी मद्यपरदेश गुजरात के उतरी बागों के साथ साथ राजस्ता पच्चमी बारिस है जिसके चलते नुकसान भी हो सकता है फसलों को कि फसले अभी पकर के तैयार हो चुकी है तो इसलिए हास से किसानों को थोड़ा नुकसान का सामना करना पड़ सकता है दोनों ही सिस्टम डिप्रेशन की स्टेनी तक जाएंगे और संबावित है कि अभी दोनों सिस्टम में ऐसा लग रहा है कि डिप्रेशन बनेंगी, लेकिन फिर भी अगर जो अरेबियन सी का जो सिस्टम है, वो बहुत जादा समय तक के समुंदरी चेतर में नहीं रहेगा, तो इसकी थोड़े से चांसे कम हैं, लकिन जो सिस्टम में बंगाल की खाड़ी है, इस को थोड़ा रूट मिलेगा, जिसके चलते ये डिप्रेशन तक जा सकता है, इसके बाद में जो भी अप्टेट होगा, हम आपको इसके बारे में भी अप्टेट करेंगे, खलाल इस वीडियो में अभी इतना है, धन्यवाद